हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सारे सारे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स का Paper Pattern क्या होने वाला है। Because mathematics एक बड़ा ही मेन सब्जेक्ट है, तो हमें इसका पता होना चाहिए कि भैया कितने सवाल इसमें आएंगे। कहीं ऐसा ना हो हम सवाल आता हो और हमें ना पता हो चॉइस, हमें कौन सा सवाल सॉल्व करना था, कहीं चॉइस में घबरा ना जाए, हमारे नंबर कम ना हो जाए, ठीक है। तो इसलिए ये वीडियो ज़रूर पूरा आखिरी तक देखना, और साथ में इस चैनल पर फिजिक्स और केमिस्ट्री का Paper Pattern भी आ चुका है, वो भी आप एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। अब सबसे पहले और बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिन बच्चों के पास भी क्लास ट्वेल्थ का कंप्यूटर साइंस है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, because आपके लिए लेक्चर्स, लेक्चर्स, नोट्स और स्ट्रेटजी सब कुछ इस चैनल पे अवेलेबल है और कोई बच्चा कंप्यूटर साइंस फेल नहीं होगा। मैंने इतना डीप आप लोगों को पढ़ाया हुआ है, इतना अच्छे से सारा कुछ कवर करा हुआ है कि आप लोग फेल तो हो ही नहीं सकते हो। तो वापस आते टॉपिक पर। अब देखो, हमारा जो टोटल नंबर का वेटेज होता है, टोटल वेटेज हमारा 100 नंबर का रहता है, लेकिन अब हमारी थ्योरी जो हो गई है वो हो गई है हमारी 80 नंबर की, और 20 नंबर जो है वो हमारे इंटरनल स्कूल से जाते हैं। ओके, अब इसमें देखो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं हमारे मैथ के अंदर। अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको करने पड़ेंगे अड़तीस, थर्टी एट क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने करने पड़ेंगे। फिजिक्स और केमिस्ट्री कंपैरिजन में 3 सवाल इसमें ज्यादा हैं। अब अगर हम बात करें हमारा जो पेपर है वो सिर्फ कितने सेक्शन में है, 5 सेक्शन में पेपर को डिवाइड करा गया है, section A B C D E wise. हमारे पास सेक्शन नंबर ए की अगर हम बात करें तो सबसे पहले लेते हैं अपना सेक्शन नंबर ए। अब सेक्शन नंबर ए के अंदर हमारे पास है 18 एमसीक्यूज। कितने क्वेश्चंस रहेंगे, 18 एमसीक्यू रहेंगे, प्लस 2 हमारे पास रहेंगे एसर्शन एंड रीजनिंग वाले क्वेश्चन, एसर्शन एंड रीजन वाले क्वेश्चन रहेंगे, और इनमें 1 मार्क का ईच क्वेश्चन हमारा होने वाला है। इसके बाद हमारा आएगा सेक्शन नंबर बी रहेगा। अब सेक्शन नंबर बी में अगर हम देखें तो हमारे पास रहेंगे नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करी जाए तो नंबर ऑफ क्वेश्चन हमारे पास 5 रहेंगे, और ये हमारे हैं वेरी शॉर्ट, ठीक है, ये हमारा very short answer type question है। अब इनकी मार्किंग देखें तो ये हमारे रहेंगे 2 मार्क ईच, ठीक है, 2 मार्क का एक एक सवाल रहने वाला है, और इसके अंदर आपको इंटरनल चॉइस दी जाएगी, 2 इंटरनल चॉइस। अब पहले हम चॉइस के बारे समझ, चॉइस के बारे में जान लेते हैं कि चॉइस कितने टाइप की हो सकती है। सो, हमारी अगर हम बात करें चॉइस की तो चॉइस हमारी 2 टाइप की हो सकती है। पहला हो सकता है हमारे पास चॉइस क्वेश्चन वाइज मिल जाए हमको, ठीक है, दूसरी होगी हमको पार्ट वाइज चॉइस मिले, यानी कि तो भैया दोनों में फिर मतलब भी बता दो। देखो क्वेश्चन में क्या है, for example question number 3 लिखा है, एक सवाल यहाँ है, उसके बाद लिखा है और, और एक क्वेश्चन दिया गया है, तो इसमें डिफरेंस क्या है। देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको या तो ये वाला सवाल सॉल्व करना है, ये वाला सवाल सॉल्व करना है, ठीक है। अब पार्ट वाइज में क्या है कि क्वेश्चन नंबर थ्री में part number one, part number two and part number three में देखो आपको चॉइस दी गई है। और तो अब क्या होगा, अब बात ये है बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, बच्चा ये सोचता है कि या तो हम ये तीन पार्ट सॉल्व करें या फिर ये वाला सवाल सॉल्व करें, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। करना क्या है कि पार्ट वन नेसेसरी सॉल्व करना, सेकंड नेसेसरी सॉल्व करना, और थर्ड वाले पार्ट में आपके पास ऑप्शन है या तो आप ये वाला सॉल्व कर लो या फिर आप ये वाला सॉल्व कर लो। ओके, ठीक है, उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आई होगी। सेक्शन बी में हमारे पास दो इंटरनल चॉइस है। सेक्शन नंबर सी है हमारे पास शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में हमारे पास रहेंगे, अगर हम बात करें नंबर ऑफ क्वेश्चंस की, किसकी नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो वो हमारे रहेंगे छह, ठीक है। और इसमें अगर हम मार्क की बात करें तो ये हमारा रहेगा तीन नंबर का एक सवाल होने वाला है, एंड तीन इंटरनल चॉइस दी जाएंगी आपको। देखो छह सवाल हैं, आधे सवालों में तो आपको इंटरनल चॉइस मिल गई है। Next is section number D. अब सेक्शन नंबर डी जो हमारा है इसके अंदर आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर बात करी जाए, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके रहेंगे इसमें चार सवाल आपको दिए जाएंगे और इनकी जो मार्क है, इनके जो नंबर हैं, ये आपका पांच नंबर का एक एक सवाल होगा, ठीक है, पांच नंबर का एक एक सवाल रहेगा। और चार में से आपको दो इंटरनल चॉइस दे दी जाएंगी। क्या दे दी जाएंगी? दो तो इंटरनल चॉइस दे दी गई है। अब देखो क्या किया, पहले चॉइसेस इतनी नहीं मिलती थी जितनी अब आपको दी जा रही हैं, और चॉइस होना आपके लिए बेनिफिट है, बिकॉज हो सकता है आपको एक टॉपिक ना आता हो तो आपको उसमें बेनिफिट हो जाएगा। अब नेक्स्ट है हमारा केस स्टडी। सेक्शन ई हमारा केस स्टडी बेस्ड रहेगा और इसके अंदर आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो आपके तीन क्वेश्चंस रहेंगे और मार्क्स की अगर हम बात करें तो ये चार नंबर का हमारा एक सवाल रहेगा, ठीक है। अब इसमें इंटरनल चॉइस भी रहेंगी आपकी, तो इसमें दो इंटरनल चॉइस होंगी। देखो दो इंटरनल चॉइस हैं, बट केस स्टडी में आपकी चॉइस जो है वो पार्ट वाइज देखी गई है आपके सैंपल पेपर के अंदर। तो होप कि आपका जो पेपर आएगा उसके अंदर भी ये पार्ट वाइज में ही आपको मिलेगी। तो बस आज की वीडियो में पूरा Paper Pattern जब वो मैंने एक्सप्लेन करा है आप लोगों के लिए, उम्मीद करूंगी आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई और भी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या लिख सकते हैं और मैं उसके लिए वीडियो आपके लिए जरूर बनाऊंगा। तो मिलेंगे आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करके दोस्तों तक शेयर भी कर देना।